बिग बॉस के घर के बाहर आते ही chandrika dixit का पहला इंटरव्यू पूरी तरह से सामने आ चुका है। जी हां, आपको बता दें कि ऐसे ऐसे सवाल उनसे पूछे गए जैसे बिग बॉस कितना सही है, आपका एलिमिनेशन कितना सही है, आप किस कंटेस्टेंट को विनर बनता देखना चाहती है, ये सारे के सारे सवाल पूछे गए और चंद्रिका ने जो घर के बाहर आकर इसके जवाब दिए हैं उसे सुनने के बाद आप भी काफ़ी ज़्यादा हैरान रहने वाले हैं, क्योंकि उन्होंने काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्सी भरे जवाब इस इंटरव्यू में दिए हैं। तो पहला ही इंटरव्यू हम आपके लिए सबसे पहले लेकर आ गए हैं। क्या है पूरी की पूरी खबर, पूरा इंटरव्यू आपको बताने वाला हूं, लेकिन इससे पहले चैनल पर पहली बार आए हैं जल्दी से आप चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में घंटी के निशान को आप ज़रूर दबा दें। सबसे पहले chandrika dixit से ये पूछा गया कि आप तीसरे हफ्ते में ही बिग बॉस के घर से बाहर आ गई हैं, आपको ये कितना सही लगता है, जिसके जवाब में चंद्रिका ने तो बिग बॉस पर ही बड़ा इल्ज़ाम लगा दिया। जी हाँ, कहा कि ये तो पूरी तरह से बायस्ड शो है, यहाँ पर पूरी तरह से भेदभाव होता है। पहले हफ्ते से ही मैं इकलौती ऐसी खिलाड़ी हूँ जिसने सबसे अच्छी गेम खेली है और घर के अंदर लव kataria और साथ में vishal pandey क्या करते हैं, 24 घंटे एक जगह बैठे रहते हैं, दीपक चौरसिया तो कुछ करते ही नहीं, तो मेरी जगह तो वो बिग बॉस के घर के बाहर होने चाहिए थे। मुझे ऐसा लगा था कि यहाँ पर जो 5 नॉमिनेट है उसमें शिवानी कुमारी बाहर हो जाएंगी, लेकिन मुझे बाहर कर दिया गया। ये पूरी तरह से भेदभाव किया गया है। जी हाँ, अगला सवाल उनसे ये पूछा गया कि आपको क्या लगता है कि bigg boss ott3 का विनर कौन होना चाहिए, जिसके जवाब में चंद्रिका ने जो द-, जवाब दिया सभी के सभी रिपोर्टर के तो होश उड़ गए। जी हाँ, उन्होंने कहा कि विनर तो मैं अपने आप को ही देखती हूँ। जी हाँ गाइज, उन्होंने अपना नाम ले लिया और कहा कि bigg boss ott season 3 का अगर कोई सबसे जेन्युइन विनर है तो वो मैं हूँ, क्योंकि घर के अंदर सबसे तगड़ी गेम मैंने खेली है। जितने दिन भी मैं घर के अंदर रही, जो कुछ भी मैंने किया वो किसी भी कंटेस्टेंट ने नहीं किया, क्योंकि हर मुद्दे पर मैंने अपना स्टैंड रखा। ऐसा chandrika dixit का कहना था, जिसे सुनने के बाद सभी रिपोर्टर्स के भी होश उड़ गए। जी हाँ, तीसरा सवाल उनसे बिग बॉस के शो को लेकर पूछा गया कि ये शो आपको कैसा लगा, तो ये जवाब तो उन्होंने बिग बॉस पर ही सबसे बड़ा इल्ज़ाम लगा दिया। जी हाँ, चंद्रिका ने सीधा-सीधा कह डाला कि बिग बॉस का जो ये शो है ये पूरी तरह से बायस्ड शो है, यानी इस शो में भेदभाव किया जाता है। जी हाँ, चंद्रिका ने कहा कि घर के अंदर जितने भी कंटेस्टेंट हैं उनमें सबसे तगड़ी गेम मैंने खेली और बिग बॉस ने तो यहाँ पर पूरा का पूरा भेदभाव करके मुझे ही शो से बाहर कर दिया। ये सारी की सारी बातें chandrika dixit ने बिग बॉस के घर के बाहर आकर कह डाली। अगला सवाल उनसे ये पूछा गया कि हम सब ने भी देखा कि घर के अंदर आप काफ़ी चुप-चुप रहती थी, ऐसा क्यों था, जिसके जवाब में चंद्रिका ने कहा कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बिग बॉस ने मेरी जो असली फुटेजेस है, जो मैंने घर के अंदर स्टैंड लिए हैं, जो मैंने घर के अंदर मुद्दों पर अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखा है, वो सारी की सारी बातें मुझे ऐसा लग रहा है कि एडिट कर दी गई और मेकर्स ने वो जनता के सामने बिल्कुल भी नहीं रखी। जी हाँ, ये सारी की सारी बातें चंद्रिका ने बिग बॉस के पहले इंटरव्यू में बिग बॉस पर इल्ज़ाम लगाते हुए कह डाली, जिसके बाद उनसे एक और सवाल पूछा गया कि आप बिग बॉस के घर के अंदर जितने भी कंटेस्टेंट हैं उनमें टॉप थ्री में किस कंटेस्टेंट को देखना चाहती हैं। सबसे पहला नाम उन्होंने चंद्रिका ने सीधा अपना ले लिया। जी हाँ, चंद्रिका ने कहा कि सबसे पहला नाम तो मैं अपना लूंगी क्योंकि मैं तो पूरी तरह से टॉप थ्री डिजर्व करती थी, लेकिन भेदभाव करके मुझे बाहर कर दिया गया। साथ ही साथ मैं कहूँगी कि बिग बॉस के टॉप थ्री में यहाँ पर अगर विनर कोई बन सकता मेरे अलावा तो वो हैं Armaan Malik. जी हाँ, घर के अंदर Armaan Malik जिस तरह की गेम खेल रहे हैं, सबसे शातिर अगर कोई घर के अंदर कंटेस्टेंट है तो वो हैं Armaan Malik. उनसे अच्छी गेम घर के अंदर के जितने भी सदस्य हैं इस वक्त कोई भी नहीं खेल सकता। तो अगर मेरे अलावा कोई और विनर बना तो वो थे Armaan Malik बन सकते थे, लेकिन सबसे पहले तो मैं अपने आप को ही bigg boss O T T three का विनर मानती हूँ। आपको बता दें कि यहाँ पर चंद्रिका ने एक बार फिर से सिर्फ अपना ही नाम हर जगह लिया और किसी भी कंटेस्टेंट को उन्होंने कुछ भी नहीं माना। शिवानी को लेकर भी उन्होंने ये बात कही कि शिवानी बिग बॉस के घर के अंदर सिर्फ नाटक कर रही है, सिर्फ झूठी चीज़ें कर रही हैं, झूठ मूठ का रोती नजर आ रही हैं, झूठ मूठ के मुद्दे उठा रही हैं और वो बिग बॉस के घर के अंदर इकलौती ऐसी कंटेस्टेंट हैं जो सबसे ज़्यादा फुटेज की भूखी हैं। ये बात यहाँ पर कह डाली chandrika dixit ने। तो इस तरह का उनका इंटरव्यू हुआ जहाँ पर उन्होंने अपने एलिमिनेशन का पूरा का पूरा ठीकरा जो है वो बिग बॉस के मेकर्स के ऊपर फोड़ कर रख दिया है। ऐसे में आपका इसके बारे में क्या सोचना है कमेंट करें। ऐसी खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।